आज की वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। जिनके भी घुटने में दर्द रहता है या फिर joint pain रहता है या फिर नसों में खिंचावट रहती है, मांसपेशियों का दर्द है, कोई भी दर्द है दोस्तों, तो आज मैं कम से कम दस से पंद्रह नुस्खा आपसे शेयर कर रही हूँ और सारे नुस्खे बहुत ही असरदार हैं। आपको जो भी अच्छी लगेगी आप उसे अपना सकते हैं। आपके घर में जो भी सामग्री मौजूद है उसकी मदद से ही बताऊंगी और बहुत ही आसान है, इसमें कोई भी मुश्किल नहीं है। तो चलिए जानते हैं इन सभी को बनाना कैसे है। दोस्तों सबसे पहला नुस्खा जो है वो कपूर का तेल। कपूर का तेल बहुत ही फ़ायदा करता है जिनको भी joint pain है उनके लिए, और साथ ही साथ जिनको आर्थराइटिस का प्रॉब्लम है, क्योंकि ये जो होता है ना कपूर का तेल, वो एंटी रूमेटाइज होता है, एंटी फ्लोजिस्टिक होता है और एंटी अर्थराइटिक गुणों से भरपूर होता है। यानी ये जिनको भी अर्थराइटिस है या फिर कोई भी joint pain का प्रॉब्लम है वो इससे दूर हो जाएगा। तो चलिए जान लेते हैं हम इसे बनाना कैसे है हमें और इसका प्रयोग कैसे करना है। तो कपूर का तेल बनाने के लिए हमें एक कटोरी लेना है नारियल का तेल। याद रखें नारियल का तेल ही लेना है, एक कटोरी, और उसमें लगभग आपको दस से ग्यारह या दस ऐसे आपको गोलियां लेनी है जो दिख रही हैं कपूर की, और गोलियों को तोड़ लें और तेल में डाल दें और इसे तुरंत आपको इस्तेमाल नहीं करना है। इसको ढककर इस तेल को यानी कटोरी को आपको रात भर छोड़ देना है, ताकि जो भी कपूर हमने इसमें डाला था, तोड़ कर डाले कपूर पाउडर बनाकर, वो सारे अच्छे से तेल में घुल मिल जाएं। उसके बाद सुबह आपको इस जो तेल है जो तैयार हुई है उससे मालिश करना है और इसे हल्का गुनगुना कर लेना है, बिल्कुल हल्का। या तो आप धूप में रख दें, अगर धूप है तो धूप में हल्का गुनगुना कर लें, गर्म कर लें, या तो आप जो गैस फ्लेम है बिल्कुल धीमा करके तवा डाल दें, उसके ऊपर ये कटोरी डालें, हल्का गर्म करना है, डायरेक्ट आग पे ना डालें क्योंकि आग लग जाएगी। और उसके बाद आप उससे गोला गोला घुमा के हाथों से जहाँ भी आपको दर्द की समस्या है आप वहाँ पे मालिश करें। लगभग इसे आपको चालीस से पैंतालीस दिन तक इसका मालिश करें, आपको बहुत गजब का लाभ मिलेगा। तो चलिए अभी जान लेते हैं दूसरा नुस्खा के बारे में। दोस्तों जो भी व्यूअर का कंप्लेन रहता है कि वो ड्राई फ्रूट्स नहीं खरीद सकते हैं, तो उनके लिए मैं बता दूं, चना और गुड़ हम सभी के घर में बहुत ही आसानी से मौजूद होता है। छिलके वाला चना ले और गुड़ लें, दोनों बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है हमारे हड्डियों को मजबूत बनाने में और खून की कमी को दूर करने में। आप रोज़ चना को जो छिलके वाला है फुला लें सुबह और उसे गुड़ के साथ खाएँ, काफ़ी फ़ायदा आपको मिलेगा। ये आजमा ज़रूर से आजमाएं ये नुस्खा, इससे आपके जो भी दर्द है हड्डियों का उसमें बहुत राहत मिलेगा, जो भी joint pain है उसमें भी राहत मिलेगा। साथ ही साथ आपके घुटने का अगर ग्रीस अगर कम हो रहा है तो वो भी बनेगा। तो चलिए जान लेते हैं हम तीसरा नुस्खा क्या है। दोस्तों तीसरा जो नुस्खा है वो है सेब का सिरका। सेब का सिरका बहुत आसानी से मिल जाता है बाज़ार में।
और इसे हम एप्पल साइडर विनेगर भी बोलते हैं। तो इसे लेना कैसे है, एक कप पानी ले लें आप, हल्का गुनगुना पानी यानी हल्का गर्म पानी, और उसमें सिर्फ एक चम्मच आपको डालना है सेब का सिरका। काफ़ी फ़ायदा करेगा दोस्तों, आपके जो भी जॉइंट में प्रॉब्लम है उसको दूर करेगा। आप इसे रोज़ खाली पेट पिएं, कोई नुकसान नहीं करेगा। यहाँ तक कि आपको जो भी बीमारी है उससे भी लड़ने में ये मदद करेगा। आपके शरीर में जल्दी कोई बीमारी नहीं लगेगी। इसमें बहुत सारे मात्रा में विटामिन सी होता है, ये हमारे पेट के लिए रामबाण माना जाता है। साथ ही साथ घुटने के ग्रीस भी दोबारा से बनाता है। अर्थराइटिस वाले लोग भी इसे ले सकते हैं। तो चलिए आप जान लेते हैं हम चौथा नुस्खा क्या है। दोस्तों यह है मेथी के दाने। ये बहुत ही फ़ायदा करता है हमारे जोड़ों के दर्द में, घुटने के ग्रीस को बनाने में और साथ ही साथ नसों में जो दर्द है उसको भी ठीक करने के लिए, ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाता है और इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। यहाँ तक कि जो हार्मोनल प्रॉब्लम है उसको भी ये ठीक करता है। तो आपको इसे लेना कैसे है, या तो आप पानी में इसे उबाल लें एक चम्मच मेथी के दानों को और इसे गुनगुना ही पी लें छान कर, और इसे दाने को चबा चबा कर खा लें। नहीं तो आप मेथी के दाने एक चम्मच रात भर आप फूलने के लिए छोड़ दें और सुबह पानी को निकालें, हल्का गुनगुना करके आप उसे वैसे भी पी सकते हैं खाली पेट। बहुत ही फ़ायदा मिलेगा। लेकिन सारे नुस्खों को कम से कम एक महीने के लिए आपको आजमाना है। तो चलिए जानते हैं अगला नुस्खा। दोस्तों अदरक पानी। आप अदरक का एक छोटा सा टुकड़ा ले लें, उसे हल्का सा कद्दूकस कर लें या कूट लें और इसे पानी में उबाल लें अच्छी तरह से, जब तक पानी आधा ना उबल जाए, और इसे हल्का मीडियम फ्लेम पे ही उबालें। और उसके बाद इसे छान कर, और आप अगर आपको डायबिटीज़ नहीं है तो आप इसमें हल्का गुड़ डालकर सुबह सुबह पी सकते हैं। नाश्ता करने के पंद्रह मिनट के बाद आप इसे लें, क्योंकि ये गर्म होता है, इसकी तासीर जो होती है गर्म होता है। इसके बाद हमें लेना है कच्ची हल्दी। दोस्तों कच्ची हल्दी को आप जैसे सलाद खाते हैं, गाजर मूली खाते हैं कच्चा, वैसे भी आप खा सकते हैं, काफ़ी लाभ मिलेगा। दोनों ही बहुत ही लाभकारी हैं हमारे शरीर के कोई भी रोगों को दूर करने के लिए। और हमारे शरीर में अगर कहीं भी दर्द है, या तो नस की वजह से है, या मांसपेशियों में है, या जॉइंट की वजह से है, सभी को ये दूर करेगा। साथ ही साथ यहाँ तक कि ये घुटने के ग्रीस बनाने में भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, या फिर किसी के भी पैर में अगर सूजन आ गया है तो भी इसे ले लें। तो चलिए अभी जान लेते हैं फटाफट से उसके बाद वाला नुस्खा क्या है। दोस्तों कलौंजी, कलौंजी के बहुत सारे फ़ायदे हैं, लेकिन आपको इसे उबाल कर ही लेना है, यानी पानी में आप कलौंजी को उबालें तभी इसे आप पिएं। इसके बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। ये हमारे शरीर में दर्द को खींचता है, गठिया के रोग में ये काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, दिमागी क्षमता को बढ़ाता है, कील मुहासे को दूर करता है, अस्थमा के लिए काफ़ी अच्छा है और साथ ही साथ ये घुटनों के दर्द में भी बहुत अच्छा है, एसिडिटी के लिए भी बहुत अच्छा है। एसिडिटी जिनको होती है, गैस बनती है, तो इसका सेवन वो ज़रूर से करें। यहाँ तक कि डायबिटिक लोग भी इसे ले सकते हैं, ब्लड प्रेशर के मरीज भी इसे लें, काफ़ी लाभ मिलेगा। मिर्गी के मरीज भी इसे आप ले सकते हैं, काफ़ी आपको लाभ मिलेगा। तो चलिए जानते हैं दूसरा रेमेडी क्या है। दोस्तों पंपकिन सीड्स, पंपकिन सीड के बहुत फ़ायदे हैं। आप इसे लड्डू बनाकर खा लें या फिर ऐसे ही आप इसे कूट कर हल्का गुनगुना पानी के साथ आप ले सकते हैं। गुनगुना पानी के साथ ही आप इसे ले सुबह सुबह चबा चबा कर खाएं, बहुत फ़ायदा मिलता है। घुटनों की ग्रीस तक बनती है। गठिए वाले लोगों के लिए तो ये रामबाण माना जाता है, दर्द को खींच लेता है, कैल्शियम देता है हमारे शरीर में और फाइबर देता है, जिससे हमारा पेट मजबूत रहता है और कोई समस्या हमें नहीं होती है। देखिए अभी हम डालेंगे इसमें अगला नुस्खा तो वो है, जैसा मैंने बताया हुआ है आपको, लहसुन का तेल। आप लहसुन को कूच लें और आप इसे सरसों के तेल में मिला लें। यानी अगर एक कप आप सरसों का तेल ले रहे हैं तो उसमें कम से कम दो कली लहसुन की कूट के आपको डालनी है। हल्का गरम हल्का गरम करके गुनगुना करके इसकी मालिश करें। लहसुन जो होता है वो एंटी इन्फ्लेमेटरी होता है, जिनको सूजन की समस्या है, दर्द रहता है, उसके लिए काफ़ी रामबाण है। और याद रहे, तेल लगाने के पंद्रह से बीस मिनट के बाद आप धूप में पैर को सेक लें अगर धूप है तो, और गर्म ही तेल लगाएं, हल्का गुनगुना तेल। आप एक कली लहसुन की आप ले सकते हैं, ये भी आप रामबाण है। सुबह सुबह आप लें इसे खाली पेट। अगला जो नुस्खा है वो दालचीनी का टुकड़ा। दालचीनी का टुकड़ा हमारे लिए रामबाण माना जाता है। मैं बहुत सारी वीडियो शेयर कर चुकी हूँ इसके ऊपर, आप देख लीजिएगा। घुटनों के दर्द के लिए तो रामबाण है, और तुलसी का पत्ता, इस सभी का मिलाकर एक काढ़ा बना लें और पिए, आपके जो दर्द है उसमें बहुत राहत मिलेगा। दोस्तों ये सारे वीडियो एक साथ मैं बना रही हूँ ताकि आपको आराम से आप देख सकें और आप इन सभी के फ़ायदे उठा सकें। जो भी आपके घर में सामग्री उपलब्ध है उसका आप प्रयोग करना शुरू कर दें। कम से कम आप इसे चालीस से पैंतालीस दिन के लिए आप अपनाएं, आपको बहुत लाभ मिलेगा। दोस्तों देखिए, तुलसी के जो पत्ते हैं और जो अदरक हैं या फिर जो कच्ची हल्दी है या फिर जो ये सारे कुछ जो मैं मसाले हम बताए हैं बहुत आसानी से मिल जाते हैं। और जिनको सर्दी जुकाम बुखार, यहाँ तक कि जो वायरल बुखार है वो भी इन सभी चीज़ों से आराम आपको मिलेगा। अब इसके बाद में जो आप आपको नुस्खा बताऊंगी वो भी ज़बरदस्त होने वाला है। अब इस पानी को जो आप छान के दोस्तों लेंगे ना इस काढ़ा को, तो इसमें आप चाहें तो गुड़ मिला सकते हैं अगर डायबिटीज़ नहीं है आपको तो, और थोड़ा सा हनी मिला के गरम गरम गुनगुना ले लें। अभी देख लें, इसके बाद हमें रोज़ आपको ये खाने में शामिल करना है तिल। इसे हम तिल बोलते हैं। तिल एक बड़े चम्मच से आपको चबा चबा कर खाना है, गुनगुने पानी के साथ लें, ऐसे आप बिल्कुल ना लें। ये भी हमारे जोड़ों के दर्द को में राहत दिलाता है, घुटनों के ग्रीस बनने में भी काफ़ी फ़ायदेमंद फ़ायदेमंद है, और यहाँ तक कि जो अर्थराइटिक लोग हैं उनके लिए भी बहुत अच्छा है। मैं ये भी दिखा चुकी हूँ सिनेमन ऑयल यानी दालचीनी का तेल। अगर आपको ये मिल जाता है तो बहुत ही अच्छा है। दालचीनी का तेल ऐसे डायरेक्ट ना लगाएं अपने स्किन पे। आ, आप क्या करें, दालचीनी के तेल का चार से पाँच बूंद आप एक कटोरी में निकाल लें और उसमें चार चम्मच आप तेल मिला दें। इसमें आप यहाँ पे तिल का तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। तिल का तेल लें। तिल के तेल में बहुत फ़ायदे होते हैं जो हमारे शरीर में जितनी भी दर्द है उसको खींचता है, सूजन को कम करता है, साथ ही साथ joint pain की समस्या को दूर करता है, नसों में दर्द को दूर करता है, मांसपेशियों के दर्द को दूर करता है, हर तरह के दर्द को वो दूर करता है। और इसकी मालिश भी आप कर सकते हैं। तेल आप हल्का गुनगुना ही लें, हल्का गर्म लें, और इसे आप गोला गोला घुमाते हुए जहाँ भी आपको प्रॉब्लम है वहाँ पे आप इसकी मसाज कर सकते हैं। तेल से मुझे याद आया, आप नींबू के भी चार पांच बूंद निकाल के और इसे तेल में मिला लें, ठीक है। आप इसे भी अगर आपके पास तिल का तेल है तो उसमें नींबू का चार पांच बूंद मिला के भी लगा सकते हैं, वो भी आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है।
आप सब्जी में भी खाते हैं।
तो यहाँ पे इसे डालने का क्या ज़रूरत है, तो मैं ये बता दूँ कि जब भी हम हल्दी को ना, हल्दी में करक्यूमिन होता है और हल्दी को अगर हम फ्राई कर देते हैं यानी तेल के साथ अगर मिला के उसको पकाते हैं तो उसकी जो फ़ायदे हैं ना बिल्कुल कम हो जाते हैं, ना के बराबर हो जाते हैं, तो उसका फ़ायदा हमें नहीं मिलता है।
अगला जो रेमेडी है दोस्तों वो है आप दूध दूध आप फैटलेस वाला लें, गाय का दूध है तो बहुत अच्छा है। गाय का दूध आप ले लें और उसमें जितना दूध ले रहे हैं उतना आधा कप, जैसे एक कप दूध लिया है तो आधा कप पानी मिला दें और उसमें हल्दी का पाउडर मिला दें। हल्दी का पाउडर मिलाएं और इसे गुनगुना करके उबाल लें और इसमें गुड़ डालकर आप पिएं, बहुत ही लाभ मिलेगा आपको घुटने के दर्द में, joint pain में, शरीर के दर्द में, आर्थराइटिस में, सर्दी जुकाम में, वायरल बुखार में, बहुत सारे कुछ का एक इलाज है।
ठीक है, करक्यूमिन जो है बिल्कुल भी बस रंग आता है, उसका फ़ायदा हमें नहीं मिलता है। तो अगर आप इसे दूध के साथ पका के आप लेंगे ना हल्दी को, तभी आपको इसके फ़ायदे मिलेंगे। इसीलिए हल्दी दूध आज से नहीं, ज़माने से लोग पीते आ रहे हैं। अलग अलग तरीके से बनता है ये, अलग अलग जो हमें समस्या है उसके निदान के लिए।
यहाँ तक कि जो जिनको बहुत पुराना गठिया का दर्द है वो भी उनको आराम मिलेगा।
तो देखिए हमने हल्दी इसमें एक
आप चाहें तो इस दूध में आप हल्का सा तिल मिला दें, जो सफ़ेद वाली तिल आती है वो मिला दे कूट कर, और उसे भी आप इसे ले सकते हैं। जब भी आप चाय पीते हैं ना दोस्तों, चाय के जगह पे आप इसे ले लें, आपको जो कैल्शियम की समस्या है आपके शरीर में वो भी दूर होगी, आपको काफ़ी लाभ मिलेगा इसका। तो ये सारे जो नुस्खे मैंने बताए हैं वो अपने आप ज़रूर अपने जो लाइफस्टाइल है आपका, दिनचर्या है, उसमें आप शामिल करें, आपको ज़रूर से लाभ मिलेगा। आपकी हड्डियों का दर्द वगैरह सब कुछ दूर होगा। और ये सारे वीडियो मैं आप सभी के लिए लाई हूँ, इतने सारे वीडियो को एक साथ कंबाइन करके मैं बनाई हूँ ताकि आप आपके घर में जो भी उपलब्ध हो आप उसका इस्तेमाल करके बना लें। देखिए दोस्तों, अभी अगला नुस्खा है ये बड़ी इलायची। बड़ी इलायची कुछ लोग बोल रहे हैं गर्म होता है, नहीं है, हमारे शरीर के लिए बहुत अच्छा है। इसे पानी में उबालें और इसे आप पी लें। इसे लेकिन आपको याद रखना है कि जब भी आप इसे लेंगे एक ही वक्त आपको लेना है, ये एक ही इलायची का प्रयोग करें। और ये हमारे दर्द को खींचने में, जिनको भी नस से जुड़ी हुई नर्व पेन है उनके लिए काफ़ी अच्छा है। और इसे उबाल कर पिएं। याद रखें आपको इसे लेना कैसे है, तो खाने के आप बीस मिनट के बाद लें, खाली पेट आप इसको नहीं लें दोस्तों। इसलिए मैं बोलती हूँ वीडियो ज़रूर से देखें पूरा, बहुत लाभ मिलेगा। और इसे आप लें, जिनको भी नर्व पेन की समस्या है यानी नस में दर्द है वो इसे ज़रूर से लें, ठीक है। यहाँ तक कि हड्डियों के दर्द में भी काफ़ी फ़ायदेमंद है, घुटने का ग्रीस भी ये बनाता है और सारे कुछ में आराम मिलता है। दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़रूरी है। हमारे जितने भी दोस्त हैं, जितने भी आप लोग हैं, सभी को आराम मिल सके। जिनको भी ज़रूरत है इस वीडियो की उन तक ये वीडियो पहुंच सके। तो वीडियो को शेयर करें अपने प्रियजनों के साथ। शुक्रिया, अपना ख्याल रखें। Stay healthy and stay safe.